हाँ जी आज अपां जिस कवी बारे इस लेक्चर देवे जगाल करनी है वह आधुनिक पंजाबी कफ्ता दा इकीमा कवी सुर्जीत पातर सुर्जीत पातर एक अजिहाना है जिसनों सुनसार पदर देवस्ते जड़े पंजाबी है जड़े थोड़ी बहुत विसाय तक मस रखनवारे लोगों का है बगूत चंगी तरह सुर्जीत पातर दे नातो वाकफ ने, चुद्धी कफ़ता दो वाकफ ने, चुदा धे घजलकारी तो वाकफ ने सुर्जीत पातर अपने आप दे वेचे एक बहुत मुकंमल शायर है ते सुर्जीत पातर दा जड़ा जनम है ओ चौदान जनवरी उनिसो पंताड़ी नूं पिंडपत्र कलांजला कपूर्थला देविच सरदार हर पजन सिंग देखा रहुंद है यू व पंजाब गरे कर्च नियुए मस्ट्री दे विच पंजाबी दा प्रफेसर रेंद है। प्राई हो पंजाबी नूस्टीर पट्याड़ा देविच्ट कर दा उने पंजाबी सैथ साथच नों जू काव दित्टेने गज ना देविच गुलाज ह्वाचले लिखे हरफ ब सुर्जीत पातर दिये खुशकिस्मती रही है कि उस दी कवता नों बहुत मान मिड़े है देश वदेश तो उन्हों सहतिक संस्थावाने बहुत सारे सनमाना नालने वाजिया है और एथो तक कि उन्हों पार्थी सहत अकडमी दा पुर्षकार वी जड़ा है वो हासल हो चुक ह सुर्जीत पातर बारे समाजिक विवस्था दी जड़ी बे मेरत निरार्थक स्थिती है उन्हों बड़े प्रबावशाली कावक त्रीके नाल पेश करदा है ते यतार्थक चिंतने जो नमी चेतना जगाई है ते समय दे संकालपा ने जो नमी सोच पैदा कीती है ओदे जी डोन ने सहारा पावना और व्यापकर्थ देखे अपने कफ़ता दे राहिए पेश करदा है तो प्रमप्रागत जड़ी जीवन जाओ दे फोके आहएए जानजर तक पख आपके उननों रधार्द ये अदिक संभावनम करेश करन्द और यतन कर दरड शुर्जीत बाथर देखे जा सकत आण शुर्जीत पौन ने बारे डाक्टर बिलजीत कॉर त्री भिर जो अलौक्र ने उना दिजा लॉक्ऎत हर्ना आपने समय दे यथार्तियां वेपेन परताना दो-चार हुंदेयां उस दा समवेदन शील मन जो पर बावग्रेंड करदा है उस दी चेतना दी पठीच पैके खरा सोना होने पड़ते हैं मनुख्षी पावनावादी कोमलता ते मनुख्षी सोच दी स्वच्छता नूं चोलस रहें जड़ियां परस्थित यां ते नादे फास्रूप मनुख्षा अंदर पैदा हो रहें जड़ि मौका प्रस्तियां खुदगर्जी है रस्मी पनाएं ते दखावाएं जा सब्सक्राइब कावक चिंता दा बहुत वड़ा विशा है इनना स्थितिया नूं रूबमान करदे हो मानवता प्रती अपनी कावक करता प्रती वी सुचेत रहें दे चों तरफी फैले हैं एरदे विच वेकमुखी आस्ती रोशनी जगाई रखना उस्ती कवता दा स्वागत योग कदम है सुर्जीत पातर आज दे दौर दा परमुख प्रगीत का रहा है पावे गजल लिख रहे हैं जा घीत पावे खुली कावता लिख रहा होए उसी रचना दा सबाप प्रगीत करेंद है वो देविच अपनी किसम दिक कावकता जड़ी है वो मजूद रिदी है व रूप जड़ा घजल है उन्हों पंजाबी दी सरल लाय विच बननदा एक सफल यतन कीता है एक सफल पंजाबी घजल कार वजों उन्हें अपने आपनों स्थापत कीता है कि उस दी गीत रचना वी बड़ी गंबीर सोरवारी हून करके पंजाबी मंदी साथगी नाड चितरन कर जान दिये उसी कामता दे इनना गुणा करके उन्हों आजदे दौर दा सब तो वद पड़े लिख्या गाया ते सलाहया जानवाडा पंजाबी कवी हून दा मान प्रापत है सो एसी डाक्टर सुजीत पातर बारे कुछ गल्ला उसनी जिंदगी बारे कुछ गल्ला लंबा समाने पंजाबी युनिवस्टी तो पड़के ऊसो बाद पंजाब एगरिकर्च युनिवस्टी दे विच पड़ाया ते जड़ी अपने सलेबस दे विच तो कवतावानी या रचनावानी उन्हानु आनू अपा इस वीडियो लेक्च्टर दे विच संजा कर दिया पहली कावरचना है एक लर्जदा नीर सी एक लर्जदा नीर सी एक लर्जदा नीर सी ओ मर के पत्थर हो गया दूसरा इस हाद से तो डर के पत्थर हो गया तीसरा इस हाद से नू करन लगा सी ब्यान ओ किसे पत्थर दे कूरन करके पत्थर हो गया एक शायर बाच रहा सम्वेदना संग लर्जदा इन्ने पत्थर उता गिंटी करके पत्थर हो गया एक काव सत्राजडियां टाक्टर सुजीत पात्तरदी अदुनिक पंजाबी कव्ता काव संग्राय देविच्चु रचना एक लर्जदा नीर ओदेविच्चु लहियां गई इस कव्ता देविच्च कभी ने एक पापेशकारन दी कोशिश कीती है कि एक सम्वेदन शील मुनोख एक जुल्म सित्म वड़े एक सिस्टम देविच्च किमें चुप हो जानदा है किमें उन्हों अपनी आपनों दबावना पेंदा है ता सरजीत पात्तर केंदा है कि मुन कूरंदे डारतों ओ चुप हो गया कभी ही बच गया जो इस तो पैदा होई संवेदना नाल को रहा सी पर उसदे द्वाड़े इन्ने पत्थर चुप सन के ओ उन्हां दी गिंती कर दिया खुद पत्थर में सूस कर रहा सी इस प्रकार एक अफता विच कभी ने दमन महीं सत् पता है कि है उदे विच किस तरह एक व्यक्ती जड़ा है उपिसरे है उदा जिकर इस रचना दे विच शी देख दिया एसी कवता एक लर्जदा नीर सी अगली रचना बहुत खूब सूरत है नजर नजर कवता दना है लगी नजर पंजाब नूँ एदी नजर उतारो लेके मिर्चां कौडियां एदे सिर्टों वारों सिर्टों वारों वार के अगदेविच साड़ों लगी नजर पंजाब नूँ एदी नजर उतारों अग्याओ तो एक आव 17 वी तो अड़ी अधनिक पंजाबी कफ्ता जो काव संग रहा है उदे विच्छ दर्ज जो सरजीत पातर दी कफ्ता है उदे विच्छों लईयां गई यानि पंजाब दी त्रास्ती दा जड़ा एक इतिहासक प्रसंग है वो दिच्छ बड़ी बेबाकी नाल जिक्र करता कि की की ओस समय होया यह जड़ी रचना है कि ए अपने आप्च पंजाब दे संताब नूँ पेश कर दिया चाहे इस यह नूँ संताली दे ना जोड़ लिए उनिस संताली दी पार्तपाक वंडर ना जोड़ लिए चाहे इनूँ चरासी दे कतल आम ना जोड़ लिए जिस नजरी तो भी इसी जोड़िए यह रचना जड़िया है महत्तपूर्ण नजरों की कहिंदा है पातर की कहिंदा है कि पंजाब नूँ किसे दी नजर लगई है आधनि नजरों तारे मिर्चां संदियाँ कि उप्राला कर न कर दी लोड़ है जिम्हें आम एक मित्थ है कि कौड़ियां मिर्चां सिर्फीन किद्रों लेंडना जानियां वेड़े विच बढ़ियां पहली पर्वी फसल्ले ना दी उधों लगी जद्वापे पंजाबियां पंजाबी चेड़ी तो कि कहिंदा है कि पंजाब दी नजरों तारली जैरों कौड़ियां ते नैश मिर्चानों साड़न दी जरूरता है यह मिर्चा किसी होर था तो नहीं लेंड जानियां यह ता अपने वीड़े चीप धेरियां पही है इन्हां मिर्चान दी पहली फसल जान्दे मारे वटनवाडे काउण संद यह पेदना लगा परवे दोशा लहु परवे दोशा खून ता पक्गां से लथा इन्हां सतना देविच पातिरे ब्यान कादे कि पंजाब चेड़ियां मिर्चान जा कोड़ियां जैरवर्गियां मिर्चान दी पहली परवीम फसल उदो होई जदो पंजाबियां ने अपनी मा बोली चाड़ती सी ते फिर पंजाब दी तर्तीच उस दी असली फसल दे बीज उदो खलारे गए सन जदो राज आंदे लोग निर्दोश लोग मारे गए सन निर्दोशा नू कतल करन वाड़े असल चिकाउन सन एदा तक किसे पह गया अपना बेगानना जित्तों तक जिट्तों तक छां तक्त दी अंगां अग्ञां ही अग्मां चौंक चीलागे ही सरदियां पग्ञां ही पग्ञां ता पात्र लीगन खाव ए सखानू पजाब निर्दोशान दे कून दे जिमेवा ठेया थैसोनु पग्गां सिखान दियां पगगां ही पगगां सडल लगी जदों इंद्रा गांधी दा कतल होया उस मौके दी प्रदानमंत्री दा तो दों बहुत सारे सिखान हो जड़ा है वह आचनावाचे लड़ियां परियां और दिल्ली जहां हूर इस तरह दे जिए उन्हादी कमुनिटी काट सी उन्हाने पंजाब वालनों पजणा शुरू करता पत्ते पूटे डोटियां फुलना दियां लड़ियां सब कुछ अगविच सड़ गया मिर्चाना सड़ियां ओ मिर्चां जहरीलियां है सिर्तों वारों सिर्तों वारों वार के आगदे विच साड़ों मिथे की दसी जंदी झालिया के जड़ियां मिर्चें जो वार के सिर्फ तो आगच जा दिया तो जीता उनको वाशना आजे तो मिर्चें चड़ जाना तो नहीं लगी ते जो मिर्चान नाज़्व नजर लगी होई मिलिक सबक हो कर सबस्क्राइब करते चार बाद संग साड़ो लगी नजर पंजाब नूँ इदी नजर उतारो लेके मिर्चा कोडियां इदी सिर्तों वारो तक कभी कहनता है कि पंजाब च फैली नफरते जड़ा हैं पागलपण दी आग गया है इस साड़े वड्यां दी जीब है इना मिर्चा नूँ उस अग दी पेट चड करते हो मेरे पंजाब नों किसी नजर लाग गई है इदी नजर उतारों लएकि कोड़ियान मेर चलेंके dil फिर तो बारे डिए जडिया है वो उतार देगो है तो प्यारे उतिया ऐसम जाखतावा अ फिर आमांगा किसे नमें कभी देनार तद तक तुसी मेनू देओ अजास्त रब राका